दोस्तों अक्सर जब हम नेगेटिव सोचते हैं तो आपने देखा होगा कि उसका असर हमारे सेवर पर भी पड़ता है यानि आप वीक हो जाते हो या फिक बिमार पड़ जाते हो ठीक इसी तरह पोजिटिव यानि सकारातमक सोच ना सिर्फ हमें उप्टिमिस्टिक बनाती है बलकि ये हमारे स्वास्ते के लिए भी कई तरह से फायदे मंद होती है कैसे वही आज हम आपको अपनी इस वीडियो में बताने वाले हैं पोजिटिव इंक का सबसे पहला स्वास्तिला भी है कि डिप्रेशन को दूर करती है जी हाँ डिप्रेशन का सबसे मुख्यकान नेग इजिटिव सोच रखने वाले लोगों का रक्तचाप नूर्मल रहता है और उने मदुमे होने के चांसे भी बहुत कम होते हैं और जब आप इन दोनों चीजों से बचे रहते हो तो आपका हार्ट पूरी तरह से स्वास्त रहता है और आपको एक अच्छी उम्र मिलती है इम इस सर्च के नुसार नेगेटिव सोच ब्रेन में इलेक्ट्रिक एक्टिविटीज को बढ़ा देती है इससे परतिरक्षा पढ़नाली कमजोरोंने लग जाती है कठिनायों से लड़ने की शक्ति मिलती है चुनोतियों के बिना जीवन पोसिबल ही नहीं लेकिन सगरातमक इन चुनोतियों का सामना करने में मदद करती है इसलिए आपने देखा होगा कि जो लोग पोजिटिव रहते हैं वे में इसा नेगेटिव में भी कुछ ना कुछ अच्छा सोची लेते हैं और उसी के अदम पर उस प्रोब्लम को पार भी कर जाते हैं लास्ट है कि यह आपक के अंदर से आता है ऐसे में आप हमेशा मुस्कुराते रहते हो सभी के साथ दोस्ताना विवार करते हो और आकरशक दिखने लगते हो तो दोस्तों अगर आप इन फायदों को अपना बनाना चाहते हो तो आज से नेगेटिव सोचना और ज्यादा स्ट्रेस लेना बंद कर द चाहते हो तो सब्सक्राइब कर दोस्तों है